Subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम स्किन से जुड़ी हुई समस्या को ठीक करने के लिए प्रयोग लाई जाने वाली एक दवा के बारे में जानेंगे जो एक सस्पेंशन है। इसे लोशन भी कहते हैं और इसे सिर्फ बाहरी प्रयोग के लिए बनाया गया है, मतलब एक्सटर्नल यूज ही इस दवा के लिया जाता है। इस दवा के कंपोजिशन को अगर जाने तो इसमें Clobetasol, Clotrimazole तथा Neomycin यह तीन दवाइयाँ मिलाई गई है। और जिस नाम से इस लोशन को आप मेडिकल स्टोर पर खरीद सकते हैं उसमें सबसे पॉपुलर नाम है Topifort NX सस्पेंशन। और यह सिर्फ इस नाम से मेडिकल स्टोर पर नहीं मिलता। ऑनलाइन मैंने सर्च किया था तो मुझे एक ही नाम मिला है, इसलिए मैं आपको यह एक नाम बता रहा हूँ। इसके अलावा भी अभी किसी अन्य नाम से आपको ये सस्पेंशन अपने एरिया में मिल जाए तो उसे आप ले सकते हैं। उस समय आप एक बात का जरूर ध्यान रखें कि इसका जो कॉम्पोजिशन है वह समान ही होना चाहिए। इस लोशन में सभी दवाइयाँ कितनी कितनी मात्रा में मिलाई जाती है इसको भी हम जान लेते हैं। उसके बाद हम जानेंगे इस लोशन का प्रयोग कब कब किया जाता है और इसको लगाने पर क्या कोई साइड इफेक्ट हो सकते हैं। इस लोशन में Clobetasol 0.05% वेट बाय वॉल्यूम की स्ट्रेंथ में मिलाई जाता है, Clotrimazole 2% वेट बाय वॉल्यूम तथा Neomycin 3500 यूनिट प्रति एक एम एल की स्ट्रेंथ में मिलाई जाता है। किन किन बीमारियों को ठीक करने के लिए इस लोशन का प्रयोग लिया जाता है, तो यह लोशन एक स्टेरॉयड, एंटी फंगल तथा एंटीबायोटिक दवाओं का कंपोजिशन है, जिस कारण से इसका प्रयोग स्किन पर होने वाले अलग-अलग इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए लिया जाता है। मुख्य रूप से स्कैल्प, जननांगों के आसपास, आर्मपिट और जहां पर स्किन फोल्ड हो रही है, इन जगहों पर फंगल इन्फेक्शन तथा बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए तथा सेकेंडरी फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। थोड़ी सी डिटेल में हम इसको समझें तो यदि कोई व्यक्ति है जिसको स्कैल्प में सिर पर फंगल इन्फेक्शन हो गया हो, जिस कारण से सिर में redness हो जाना, तेज खुजली चलना, सिर पर पपड़ी उतरना, सूजन आ जाना, इस तरह की अलग-अलग समस्याएं हो रही है, तो इस समय यह दवा दी जाती है। साथ ही यदि कोई व्यक्ति है जिसको डेंड्रफ की समस्या है, जो एक प्रकार का फंगल इन्फेक्शन ही है, इसे ठीक करने के लिए भी यह दवा डॉक्टर द्वारा दी जाती है। कोई मरीज है जिसको जननांगों के आसपास ग्रोन एरिया में थाइज के अंदर की तरफ कमर के जस्ट नीचे स्किन पर redness हो रही हो, सूजन आ रही हो, खुजली चल रही हो, खिंचाव हो रहा हो, छोटे-छोटे दाने हो गए हो, तब भी यह दवा डॉक्टर द्वारा एडवाइस की जाती है। कोई मरीज है जिसको आर्मपिट मतलब बगल में फंगल इन्फेक्शन हो गया हो, जिस कारण से यह बताए गए समान लक्षण ही दिखाई दे रहे, तब भी उस समय डॉक्टर द्वारा यह दवा दी जाती है। और मुख्य रूप से इन तीन प्रकार के ही इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस दवा को बनाया गया है और इसकी बोतल में भी ये आप लिखा हुआ देख सकते हैं।
यहाँ एक और प्रकार का फंगल इंफेक्शन है जिसे हम सेकेंडरी फंगल इंफेक्शन कहते हैं। यह समस्या उस समय होती है जब मरीज को किसी प्रकार की दवा के कारण या किसी स्किन की बीमारी के ठीक होने के बाद उस जगह पर फंगल इंफेक्शन हो गया हो, तो वे भी सेम लक्षण दिखाई दे रहे हो जिसको अभी हमने जाना है, तब भी इन सेकेंडरी फंगल इंफेक्शन को ठीक करने के लिए यह लोशन डॉक्टर द्वारा एडवाइस किया जाता है। अगर शॉर्ट में समझें तो शरीर पर उन सभी अंगों में इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस लोशन का प्रयोग लिया जाता है जहाँ पे हेयर ग्रोथ होती है, जो हेयरी एरिया है। लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि इन अंगों के अलावा इस लोशन का प्रयोग कहीं नहीं कर सकते। अगर स्किन पर किसी भी हिस्से में, किसी भी पार्ट में फंगल इन्फेक्शन हुआ हो जिसमें समान ही लक्षण दिखाई दे रहे हैं और आपके पास यह लोशन पड़ा है तो इसका प्रयोग आप कर सकते हैं, आपको अच्छा रिजल्ट ही मिलेगा। एक और बात यहाँ पे ध्यान रखें, इस लोशन को आंखों में जाने से बचाएं, साथ ही बच्चों की पहुंच से दूर रखें, क्योंकि अगर बच्चे गलती से इसे निगल लें तो बड़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। अब जान लेते हैं इस लोशन को लगाने के बाद मरीज में क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं और उसके बाद हम जानेंगे इसको लगाने का सही तरीका क्या है, कितने दिनों तक इसको लगाया जाता है और कौन-कौन इस लोशन का प्रयोग कर सकते हैं। तो इस दवा को लगाने पर जो सामान्य साइड इफेक्ट होते हैं वह है, जिस जगह पर लोशन का प्रयोग किया है वहाँ पे मरीज को जलन महसूस होगी, खिंचाव होगा, स्किन पर खुजली होगी, स्किन पर सूखापन लग सकता है। यह कुछ तुरंत दिखाई देने वाले साइड इफेक्ट है। और लॉन्ग टर्म में मरीज को उस जगह पे एक्ने हो सकते हैं। लंबे समय तक प्रयोग करने पर स्किन पतली हो सकती है, वहाँ पे जो छोटी-छोटी नसें हैं वह दिखाई दे सकती है, स्किन बहुत ही रेड हो सकती है। कुछ इस तरह के साइड इफेक्ट दिखाई देते हैं। अगर ये या इसके अलावा कोई दूसरे अवांछित परिणाम आपको मिले तो एक बार लोशन का प्रयोग बंद करें और अपने नज़दीकी अस्पताल में डॉक्टर से संपर्क करें जिससे कि आपको प्रॉपर इलाज दिया जा सके। अब जानते हैं इस लोशन को लगाने का सही तरीका क्या है, इसको कितने दिनों तक लगाया जा सकता है और कौन-कौन इसका प्रयोग कर सकते हैं और क्या इसके साथ कोई टेबलेट भी दी जाती है। तो इस लोशन को लगाने के लिए आप सबसे पहले अपने हाथों को धोकर साफ कर लें और आवश्यकता के अनुसार मात्रा अपने हाथ में ले लें और उंगली की सहायता से या कॉटन की सहायता से जो आपको अफेक्टेड एरिया है जहाँ पे इन्फेक्शन हो रखा है वहाँ पे अच्छी तरह से इसे लगाएं। इसे दिन में दो बार लगाने की सलाह भी दी जाती है। साथ ही इसको लगाने के बाद जब तक ये सूख नहीं जाए ध्यान रखें कि कपड़े की रगड़ से यह लोशन साफ नहीं हो जाए। लोशन लगाने के बाद अपने हाथों को आप अच्छी तरह से साबुन से धो लें। इस लोशन को कम से कम 10 दिन से लगाकर 20 दिन या उससे ज़्यादा समय के लिए भी आवश्यकता अनुसार डॉक्टर द्वारा लगाने की सलाह दी जाती है। इस लोशन का प्रयोग स्त्री, पुरुष, बच्चों में सभी में किया जा सकता है, लेकिन यदि किसी बच्चे की उम्र 5 साल से कम है तो उसमें बिना डॉक्टर की सलाह इसका प्रयोग नहीं किया जाता है, क्योंकि इसमें Clobetasol है जो बच्चों के लिए हायर पड़ता है। इस लोशन को लगाने पर भी मरीज में अगर बहुत ही तेज़ खुजली या जलन हो रही हो तो इसके लिए डॉक्टर द्वारा इन समस्याओं को कम करने के लिए अलग-अलग प्रकार की टेबलेट दी जाती है। यूजुअली जो टेबलेट्स दी जाती है उसमें लीवोसेटेरिजिन, सेटेरिजिन ये दवाइयाँ प्रमुख है। दोनों में से कोई भी एक दवा देकर उसका इलाज किया जाता है और इन्हें प्रतिदिन एक लेने की सलाह दी जाती है।
और इसी के साथ यहाँ पर पूरी डिटेल हमने इस लोशन के बारे में जान ली है, जिसे मुख्य रूप से स्किन के हेरी एरिया पर होने वाले फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए दिया जाता है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई दवा नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें। और हाँ, अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को subscribe करना नहीं भूलें। वीडियो पर अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।